Hello 8th class, this chapter 8th algebraic expression. Expressions क्या होते हैं? Algebraic Expressions ऐसा कोई भी एक्सप्रेशन जिसमें आपके पास A B C X Y Z ये वैल्यू कुछ भी आती है जिसको बोलते हैं, उसको हम बोलेंगे Algebraic Expression। एग्जाम्पल यहाँ पे देखो, seven A B three A square minus B, ये Algebraic Expression है। Four B minus seven Q divide by three R P by Q X square plus Y square, ये सारे के सारे क्या है, ये इनको बोलते हैं हम Algebraic Expression। आगे टर्म क्या होती है, इसमें आपके पास जो वैल्यू टर्म, टर्म मतलब मीन्स जैसे सेवन ए बी है, ये एक ही पूरी टर्म एक ही है, ये एक टर्म है। Three A square minus B, आपके पास देखो माइनस ने अलग अलग किया इसको, थ्री ए स्क्वायर अलग है बी अलग है, मीन्स यहाँ पे दो टर्म आपके पास, two terms. Four B minus seven Q, ये बाई में थ्री आ रहा है तो बाई में तो मीन्स वही वन टर्म मानी जाएगी ये, तो यहाँ पे दो टर्म है मेनली, पी बाई क्यू तो एक ही टर्म है, X square plus Y square है, ये आपकी दो टर्म है, एक्स स्क्वायर अलग है वाई स्क्वायर अलग है, ये टर्म आपके पास, इसको बोलेंगे नंबर ऑफ टर्म्स। उसके बाद तो लाइक अनलाइक अभी आपको जरूरत नहीं है इसमें करने के लिए। मोनोमियल, ट्राई, बाइनोमियल, ट्राइनोमियल, इसको देख लो आप। मोनोमियल मीन्स अगर उसमें सिर्फ एक ही टर्म होती है, जैसे यहाँ पे सेवन ए बी है तो उसको बोलेंगे मोनोमियल। बाइनोमियल्स मीन्स इसमें दो टर्म होनी चाहिए, जैसे three A square minus B है, ये दो टर्म है इसमें, इसको बोलेंगे बाइनोमियल। और अगर आपके पास वैल्यू में तीन टर्म्स हैं, जैसे यहाँ पे देखो two A square plus four A B, four A plus nineteen, one two three, इसमें थ्री टर्म है आपके पास, इसको बोलेंगे ट्राइनोमियल। मोनोमियल मीन्स एक टर्म होगी, जैसे टू एक्स है माइनस के फोर जेड है, थ्री एक्स वाई है, थ्री वाई वाई जेड है, seventy seven x Y Z, ये सभी एक टर्म है। टू आगे बाइनोमियल के लिए थ्री एक्स प्लस फाइव दो टर्म है, Y square plus seven x Y दो टर्म है, minus five plus seven x cube दो टर्म है, इनको बोलेंगे हम बाइनोमियल। और ट्राइनोमियल के लिए तीन टर्म होने चाहिए, जैसे five plus two x plus three x Y, लेकिन जिसमें, अ, तीन टर्म है, इसमें थ्री टर्म्स है आपके पास, इसको बोलेंगे ट्राइनोमियल। और इसमें जो फाइव है ये अलग से है, मीन्स इसके साथ कोई एक्स वाई जेड नहीं है, इसको बोलते हैं कांस्टेंट वैल्यू। क्या बोलेंगे इसको? Constant value. इसके बाद डिग्री और देख लो आप, डिग्री क्या होती है? डिग्री होती है सबसे बड़ी जो पावर होती है उसको बोलते हैं डिग्री। जैसे आपके पास मान लो ये है, इसमें वो क्लियर नहीं है आपके पास, मैं बताता हूँ आपको, ये देख लो आप, three A square minus B है जैसे यहाँ पे, तो आपके पास पावर टू है, बड़ी पावर टू है ना, यहाँ पे बी की पावर वन है, तो इसको बोलेंगे टू, इसकी डिग्री है टू, मीन्स सबसे बड़ी पावर को बोलते हो आप उसकी डिग्री वो होती है उसकी मैक्सिमम जो पावर होती है, highest exponent of the variable in algebraic expression is called degree of the algebraic expression. Highest exponent में हाईएस्ट पावर जो होती है उसको बोलते हैं उसकी डिग्री। जैसे यहाँ पे nine P cube plus seven P plus four है, तो क्यूब मीन्स थ्री पावर है, तो थ्री इसकी डिग्री है, यहाँ पे डिग्री टू है तो इसको बोलेंगे इसकी डिग्री।
अब eight point A one exercise जो आपके पास है, ये करनी है हमने। मैंने यहाँ पे थोड़ा एग्जांपल दे रखे हैं, जैसे यहाँ पे five x x plus five two x square plus seven x plus nine ये क्या है? Algebraic Expresssion होते हैं। इंग्लिश अल्फ़ाबेट होना होना ज़रूरी है। इंग्लिश अल्फ़ाबेट को बोलोगे वेरिएबल और नंबर को बोलोगे कांस्टेंट। जैसे एक्स यहाँ पे वेरिएबल है और फाइव यहाँ पे कांस्टेंट है। मल्टीप्लाई द फॉलोइंग मोनोमियल्स को मल्टीप्लाई करना अपने। Five x square y and eight y square x cube को मल्टीप्लाई करना है। तो फाइव को एट से करेंगे, फाइव एट ज़ा फोर्टी हो जाएगा यहाँ पे, फाइव एट ज़ा लिखा है, ब्रैकेट लगा दी। एक्स स्क्वायर को एक्स क्यूब से करना है और वाई को वाई स्क्वायर से। डिजिट डिजिट से मल्टीप्लाई होता है, एक्स एक्स से, वाई वाई से, जेड जेड से, मीन्स एक जैसे को इकट्ठा करना होता है। फाइव एट ज़ा फोर्टी, x square x cube हो जाएगा, एक्स की पावर फाइव और वाई वाई स्क्वायर हो जाएगा, वाई की पावर थ्री। आंसर आ जाएगा forty x five y cube. B part है minus seven a square b cube and a cube b four है, माइनस सेवन एच टी, क्योंकि यहाँ पे तो कुछ है ही नहीं वैल्यू मल्टीप्लाई करने के लिए। Minus seven h t a square की मल्टीप्लाई करेंगे ए क्यूब से और बी क्यूब की बी फोर से। माइनस सेवन एच टी हो जाएगा, ए स्क्वायर ए क्यूब हो जाएगा, पावर ऐड होती है जैसे टू प्लस थ्री पावर हो जाएगी फाइव और थ्री प्लस फोर पावर हो जाएगी seven, minus seven a five b seven answer आ जाएगा इसका। सी पार्ट क्या है, twenty upon seven a b c and seven by eight a cube b square c five. तो ट्वेंटी बाई सेवन को मल्टीप्लाई करना है सेवन बाई एट से, कर दिया मल्टीप्लाई यहाँ पे। ए को करना है ए क्यूब से, हो गया, बी को बी स्क्वायर से, ये भी हो गया, और सी को सी फाइव से। तो सेवन से सेवन कट जाएगा, फोर टू जा एट, फोर फाइव जा ट्वेंटी, फाइव बाई टू तो यहाँ से आया आपके पास। ए की पावर वन और थ्री फोर हो जाएगी, बी की पावर वन और टू थ्री पावर हो जाएगी बी की, और सी की हो जाएगी पावर सिक्स। सेकंड पार्ट भी ऐसी है, फाइंड द प्रोडक्ट, पर इसमें वैल्यू आपके पास तीन तीन वैल्यू है, वन टू थ्री। तो माइनस फोर को फाइव और सिक्स से करना है, हो गया, ब्रैकेट बंद, एक्स स्क्वायर एक्स और यहाँ पे एक्स स्क्वायर लगा दिया, लिख दिया यहाँ पे, bracket y y square y हो गया, जेड अकेला, जेड को मैंने अलग से यहाँ पे लिखा है। फोर फाइव जो ट्वेंटी, ट्वेंटी सिक्स है one twenty minus one twenty आ गया। एक्स स्क्वायर दो पावर यहाँ पे है, एक पावर यहाँ पे है, तीन और चार पाँच, पाँच पावर हो जाएगी, एक्स की पावर फाइव हो जाएगी यहाँ पे, और वाई की पावर भी कितनी है यहाँ, वाई की पावर फोर है यहाँ पे, टू वन वन, तो फोर हो जाएगी। जेड एस एज it is है, अकेला ऐसे ही लिखेंगे इसको, minus one twenty x five y four z, answer आएगा आपका। उसके बाद बी पार्ट है इसी का, three x y z minus two x cube y cube z की पावर फोर है and seven x five y five और z six, three minus two और सेवन यहाँ पे लिखा।
X x cube x five यहाँ पे लिखा। Y y cube y five यहाँ पे लिखा। और z z power four z six यहाँ पे लिखा। थ्री को टू से सिक्स सेवन जा फोर्टी टू माइनस के आएँगे। एक्स की power three plus five eight one nine हो जाएगी। वाई की पावर भी नाइन और जेड की पावर इलेवन। आंसर आपका ये आंसर आ गया। E part nine by four a square b square c minus two by three a six c four b and minus fourteen by nine a cube b square c. Nine by four minus two upon three minus fourteen upon nine. A square a six a cube. लिखी वाली यहाँ पे बी स्क्वायर बी अकेला बी है यहाँ पर और यहाँ पे b square b square b b square, ठीक है। सी सी की बार फोर, सी की बार फाइव, ये यहाँ पे हो गया। इस वैल्यू को कैंसिल आउट करके वैल्यू देखो आपके पास यहाँ देखो नाइन से नाइन कैंसिल हो जाएगा और टू टू जा फोर हो जाएगा यहाँ पे और टू वन जा टू टू सेवन जा फोर्टीन, माइनस सेवन अपॉन थ्री आया, माइनस सॉरी माइनस से माइनस कट जाएगा, सेवन अपॉन थ्री, ए की पावर हो जाएगी इलेवन, बी की पावर हो जाएगी फाइव और सी की पावर हो जाएगी टेन। तो आपका ये आंसर है। Third part, express the following as monomial. इनको मोनोमियल की फॉर्म में आपने एक्सप्रेस करना है। जैसे एक, एक क्या है, एक्स की पावर सेवन, एक्स की पावर टेन, एक्स की power fourteen, x exponent twenty eight. तो जब मल्टीप्लाई करते हैं तो पावर हो जाती है add, seven plus ten plus fourteen plus twenty eight सबको ऐड किया, वैल्यू आएगी एक्स की पावर हो जाएगी फिफ्टी नाइन। ये हो गया मोनोमियल की फॉर्म में आ गया ये। आगे एक्स की पावर सिक्सटी, एक्स वाई की पावर फोर्टी इंटू में वाई की पावर फोर्टी, जेड की power twenty, z twenty, x sixty, x की पावर सिक्सटी और यहाँ पे एक्स की पावर सिक्सटी हो जाएगा, सिक्सटी प्लस सिक्सटी हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे एक्स की पावर, वाई की पावर फोर्टी, वाई की पावर फोर्टी, वाई की पावर फोर्टी प्लस फोर्टी हो जाएगा। सब मल्टीप्लाई में है यहाँ पे जेड ट्वेंटी, ट्वेंटी, जेड की power twenty plus twenty, x power one twenty हो जाएगा, वाई पावर एट्टी और जेड पावर फोर्टी आपका आंसर आएगा। ये वैल्यू, ये इसको एक्स इसको बोलते हैं मोनोमियल, मीन्स इसमें बीच में कोई प्लस या माइनस नहीं आया, इसको बोलते हो मोनोमियल। सी पार्ट आपका इसमें है x power five hundred, y power four hundred, x y z और यहाँ पे जेड की पावर जीरो। तो एक्स की पावर फाइव हंड्रेड ये रहा और एक एक्स ये रहा, कितना हो जाएगा फाइव हंड्रेड वन हो जाएगी पावर यहाँ पे। वाई की power four hundred plus one, four hundred one हो जाएगी यहाँ पे ऐसे, और जेड प्लस जेड की पावर जीरो मीन्स यहाँ वन पावर है और यहाँ जीरो, तो वन प्लस जीरो हो जाएगी पावर इसकी, जो वन ही आएगा, मीन्स जेड की पावर वन ही है यहाँ पे। आंसर आएगा x power five hundred one, y power four hundred one और इंटू में जेड, ये आंसर आपका है। तीन पार्ट हो चुके हैं, नेक्स्ट पार्ट में आगे नेक्स्ट का जो वर्क रहता है वो करेंगे। Thank you.